हेलो दोस्तों, मैं agrasen arya और आप देख रहे हैं आपका अपना youtube channel ARYA COACHING। जैसा कि आप जानते हैं, आजकल यहाँ पर आप पढ़ रहे हैं एक बहुत ही अच्छी सी सीरीज जिसमें आपको पढ़ाया जा रहा है न्यूमेरिकल्स। हर चैप्टर वाइज हम लोग न्यूमेरिकल्स लेकर के चल रहे हैं और वही numerical हम लोग लेकर के चल रहे हैं जो हमारी बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, या फिर हम कह सकते हैं कि इसी प्रकार के न्यूमेरिकल्स बोर्ड एग्जाम में आते हैं। और बहुत बार जो क्वेश्चंस आए हुए हैं, जिस लेवल का क्वेश्चन आया है उसी लेवल के क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। ठीक है, तो आप लोगों के लिए ये पूरी की पूरी सीरीज आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हम लोग ऑलरेडी चैप्टर नंबर 1, चैप्टर नंबर 2 और चैप्टर, चैप्टर नंबर 3, इन तीनों चैप्टर्स के numerical ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो अगर आप में से कोई भी उन वीडियोस को नहीं देखे हैं, चैप्टर नंबर 1, चैप्टर नंबर 2 और चैप्टर नंबर 3 के वीडियोस आपने अगर नहीं देखे हैं न्यूमेरिकल्स के, तो आप जाकर के देख सकते हैं। और अगर आप देखना चाहते हैं अभी, तो सबसे पहले मैं कहना चाहूँगा कि अगर आप देख रहे हैं इस वीडियो को तो सबसे पहले आप लोग पहले वो चैप्टर नंबर 1, 2, 3 के वीडियोस देखें तो ज़्यादा बेहतर होगा। और अगर देखना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहां पर, अ, न्यूमेरिकल्स का एक playlist मिलेगा सबसे पहले, तो आप वहां से जाकर के डायरेक्टली वो playlist पर पहुंचेंगे और playlist में चैप्टर वाइज सारे के सारे न्यूमेरिकल्स के वीडियोस दिए गए हैं, आप आसानी से वहां पर जाकर के पूरी पढ़ाई कर सकते हैं। ठीक है, तो चलो आज की क्लास को भी हम लोग स्टार्ट करेंगे, लेकिन आज के क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर 4 के वो इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से, और इस प्रकार का क्वेश्चन हर बार बोर्ड एग्जाम में आता ही है। तो हम कह सकते हैं चैप्टर नंबर 4 हमारी बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, तो आप लोग रेडी हो जाइएगा। न्यूमेरिकल्स का डर आप लोगों के दिमाग से हटाने के लिए हम यहाँ पर तत्पर हैं और बस अपनी कमर आप कस लीजिए और हम ऐसे ही आप लोगों के साथ में मेहनत करते रहेंगे और आप लोग अच्छे से पढ़ाई करते रहेंगे। ठीक है, लेकिन मैं कहना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है इस चैनल को, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको आगे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल सकेगा और आप अच्छे से यहाँ पर पढ़ाई कर सकेंगे। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक अवश्य करिएगा। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं आज के क्लास को। और आज के क्लास में चैप्टर नंबर 4 के हम लोग न्यूमेरिकल्स डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें से पहला क्वेश्चन हम लेते हैं। और आप देखिएगा, पहला क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा और ध्यान से उसके बाद में, अ, इसको सॉल्व करने का प्रयास करिएगा। कॉपी पेन लेकर के बैठिएगा और जो मैं क्वेश्चन बोलूंगा इसे नोट करिए और उसके बाद में आगे बढ़िए। ठीक है, तो चलो देखते रहिए। क्वेश्चन दिया गया है, एक कण 0.8 टेस्ला के चुंबकीय क्षेत्र के अंतर्गत 2 सेंटीमीटर व्यास के वृत्त में गति करता है।
100 वोल्ट प्रति मीटर के विद्युत क्षेत्र में यह पथ सरल रेखीय हो जाता है। इस कण का विशिष्ट आवेश Q अपान M ज्ञात कीजिए। पुनः मैं क्वेश्चन को पढ़ता हूं और आप लोग नोट कर लीजिएगा, वीडियो को रोक रोक करके इसे नोट करिएगा। एक कण 0.8 टेस्ला के चुंबकीय क्षेत्र के अंतर्गत 2 सेंटीमीटर व्यास के वृत्त में गति करता है। 100 वोल्ट प्रति मीटर के विद्युत क्षेत्र में यह पथ सरल रेखीय हो जाता है। इस कण का विशिष्ट आवेश अर्थात Q अपान M जिसे कहते हैं ज्ञात करो। ठीक है, ये क्वेश्चन दिया गया है। अब ध्यान से देखते हैं इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं। इसमें पहले ही बोला गया है कि एक कण 0.8 टेस्ला के चुंबकीय क्षेत्र के अंतर्गत, चुंबकीय क्षेत्र के अंतर्गत मतलब चुंबकीय क्षेत्र को हम लोग लिखते हैं बी से, और बी का वैल्यू दिया है 0.8 टेस्ला के चुंबकीय क्षेत्र के अंतर्गत 2 सेंटीमीटर व्यास के वृत्त में गति करता है। कोई कण गति कर रहा है, वृत्तीय गति कर रहा है, और किस व्यास के वृत्तीय पथ पर गति कर रहा है? 2 सेंटीमीटर व्यास के वृत्तीय पथ पर गति कर रहा है। तो व्यास दिया है 2 सेंटीमीटर, अगर व्यास दिया है तो त्रिज्या हम कह सकते हैं उस पथ की त्रिज्या जिसे हम आर से लिखे वो होगा 1 सेंटीमीटर, या फिर हम कह सकते हैं एक गुणा दस की पावर माइनस दो मीटर। ओके, सेंटीमीटर को मीटर में बदलेंगे, टेन टू पावर माइनस टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं। ठीक है, इसके बाद में बताया है 100 वोल्ट प्रति मीटर के विद्युत क्षेत्र में, विद्युत क्षेत्र कितना है 100 वोल्ट प्रति मीटर, तो 100 वोल्ट प्रति मीटर के विद्युत क्षेत्र में यह पथ सरल रेखीय हो जाता है। इस कण के विशिष्ट आवेश Q अपान M का मान ज्ञात कीजिए, अर्थात विशिष्ट आवेश Q अपान M जिसे कहते हैं, इसका वैल्यू हमें ज्ञात करना है। जरा क्वेश्चन को समझे और फिर इसको लगाने का प्रयास करें। देखो मेन चीज क्या होता है समझना, मैंने कई बार कहा है, तो अगर आप क्वेश्चन को समझ नहीं पाते तो फिर आप क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर सकते। ठीक है, तो सबसे पहले मेन चीज होती है क्वेश्चन को समझना। इसने कहा था कि कोई कण था, आवेशित कण था, जब किसी कोई कण चुंबकीय क्षेत्र में गति कर रहा था तो वृत्तीय पथ पर गति कर रहा था, जिसके वृत्तीय पथ की त्रिज्या जो थी 1 सेंटीमीटर थी, या फिर उसका जो व्यास था वो 2 सेंटीमीटर व्यास के वृत्तीय पथ पर गति कर रहा था। ये वृत्तीय पथ पर गति क्यों कर रहा था? कोई आवेशित कण चुंबकीय क्षेत्र में वृत्तीय पथ पर गति क्यों करता है? तो हमें पता होना चाहिए इस पर एक लारेंज बल कार्य करता है और उस लारेंज बल के कारण ही यह वृत्तीय पथ ग्रहण करता है। तो जो लारेंज बल कार्य करता है उसका वैल्यू होता है क्यू वी बी। लारेंज बल लिख देता हूं मैं यहाँ पे, लारेंज बल, लारेंज बल के कारण ही, लारेंज बल के कारण ही कोई कण वृत्तीय पथ ग्रहण करता है चुंबकीय क्षेत्र में।
लेकिन हमें यह भी पता है कि जब कोई आवेशित कण या फिर किसी भी प्रकार का कण वृत्तीय पथ पर गति करता है तो उस पर अभिकेंद्र बल कार्य करता है। तो ये जो अभिकेंद्र बल मिल रहा है वो उसे लारेंज बल से ही मिल रहा होता है। तो हम कह सकते हैं कि लारेंज बल से ही अभिकेंद्र बल मिल रहा है, तो लारेंज बल बराबर है अभिकेंद्र बल के। ओके, लारेंज बल बराबर किसके होता है? अभिकेंद्र बल के। लारेंज बल का फॉर्मूला आप लोगों ने पढ़ा था क्यू वी बी, और अभिकेंद्र बल का फॉर्मूला हम लोगों ने पढ़ा है M V square upon R. एक वी वी कैंसिल आउट हो जाएगा, यहां पर बचेगा क्यू बी इक्वल में एम वी अपान में आर। ठीक, ये इक्वेशन नंबर एक यहां पर हम छोड़ देते हैं। हमें तो क्यू अपान एम ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है? क्यू अपान एम ज्ञात करना है। तो यहां पर क्यू अपान एम ज्ञात करने के लिए सबसे पहले हम एम को इधर ले आते हैं। तो सॉरी, एक समीकरण क्यों बना रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो यहां पर कर लेंगे क्यू अपान एम, एम इधर ले आए, क्यू अपान एम बराबर में हो जाएगा वी अपान में ये बी जो है आर के पास में कर दीजिए तो बी इंटू आर बन जाएगा ये। ठीक, इतना क्वेश्चन हो गया। क्यू अपान एम ही हमें ज्ञात करना है, बस वैल्यू रख देना है वी का मान, लेकिन वी का मान हमारे पास दिया नहीं गया है। बी बी दिया है, आर आर दिया है, वी नहीं दिया है, तो अब हमें वी ज्ञात करना पड़ेगा। वी हम लोग कैसे ज्ञात करेंगे, बस यही थोड़ी सी टेंशन है। तो सबसे पहले आगे भी क्वेश्चन में बता दिया गया था, क्वेश्चन आपने अगर नोट किया होगा तो आगे पढ़ पा रहे होंगे आप। इसने बताया ये वृत्तीय पथ पर गति कर तो रहा था, लेकिन जब ये एक समान चुंबकीय क्षेत्र यहां पर बना दिया जाता है, 100 वोल्ट प्रति मीटर का चुंबकीय क्षेत्र जैसे यहां पर उत्पन्न होता है, तो यह वृत्तीय पथ सरल रेखीय बन जाता है। मतलब वृत्तीय पथ पर अभी गति कर रहा था तो अब यह सरल रेखा पर गति करने लगता है। अर्थात सरल रेखीय गति क्यों करने लगा? क्योंकि जो लारेंज बल इस पर कार्य कर रहा था वो लारेंज बल निरस्त हो गया। और किसने निरस्त किया? इस चुंबकीय क्षेत्र ने। तो इसका मतलब है वृत्तीय पथ जब इसने ग्रहण किया था तो चुंबकीय क्षेत्र ने एक बल लगाया था जिससे वो वृत्तीय पथ ग्रहण कर रहा था, जिसे हम लारेंज बल कहते थे। अब ये जब सरल रेखीय पथ हो गया है तो इसका मतलब वैद्युत क्षेत्र ने एक बल लगाया है जिसके कारण ये सरल रेखीय पथ ग्रहण करता है। तो वो जो लारेंज बल था, लारेंज बल को कैंसिल करने वाला कौन है? वैद्युत, वैद्युत बल। अर्थात अब इस स्थिति में हम कह सकते हैं कि वैद्युत बल और लारेंज बल दोनों इक्वल हो गए, क्योंकि वैद्युत चुंबकीय बल जो है, लारेंज बल जो है, लारेंज बल को कैंसिल कर दिया वैद्युत बल ने। जब बराबर होंगे तभी तो एक दूसरे को कैंसिल करेंगे ना। तो हम कह सकते हैं कि लारेंज बल बराबर है वैद्युत बल के भी। लारेंज, लारेंज बल बराबर है वैद्युत बल। और अब बताइए आप, लारेंज बल मतलब क्यू वी बी बराबर है वैद्युत बल मतलब क्यू इंटू ई, आप लोगों ने पढ़ा ही होगा। परिभाषा वैद्युत क्षेत्र की ई बराबर एफ अपान क्यू होता है, तो एफ बराबर क्यू इंटू ई, बल है एफ मतलब क्यू इंटू ई। यहां से क्यू से क्यू काट दीजिए और वी का मान यहां से निकालिए जरा, तो क्या बनेगा ई अपान बी।
V का मान E अपान बी आया और ये E अपान बी यहाँ पर रखें समीकरण एक में, तो इसलिए समीकरण बनेगा Q अपान M बराबर में क्या बनेगा V। V की जगह पर लिखेंगे E अपान B और अपान में ऑलरेडी B और R था, तो अर्थात हम कह सकते हैं Q अपान M बराबर में E अपान में B square into R. E का मान हमें पता है 100 है, B का मान हमें पता है जीरो दशमलव आठ है, आर का मान हमें पता है एक गुणा दस की पावर माइनस दो मीटर है। ये सारे के सारे वैल्यू यहाँ पर रखिए और Q अपान M का मान निकल के आ जाएगा और यही आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर रखें और आसानी से जो भी आंसर आएगा आप कमेंट में, कमेंट, कमेंट में इसका आंसर जरूर बताएंगे, ठीक है। तुरंत अभी सॉल्व करिएगा और आगे बढ़ते हैं हम तब तक। चलो अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, आप इसे सॉल्व करें, यहीं पर भले ही आप वीडियो रोक दें लेकिन इसे सॉल्व जरूर करिएगा, ठीक है, क्योंकि सॉल्व करने से ही आपका numerical का डर खत्म खत्म होगा, ऐसे नहीं खत्म होने वाला। तो इसे सॉल्व करिएगा आगे। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है बहुत ही अच्छा है, इस प्रकार का क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है और पूछा जाता रहेगा, तो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिएगा, दिया गया है दो समांतर तारों के मध्य प्रति मीटर लंबाई पर लगने वाला चुंबकीय बल। देखिए प्रति मीटर लंबाई पर लगने वाला चुंबकीय बल, लंबाई दे दी गई है L बराबर एक मीटर, प्रति मीटर का मतलब है L बराबर एक मीटर। लंबाई पर लगने वाला चुंबकीय बल मतलब F, चुंबकीय बल F तार के एक मीटर लंबाई पर लगने वाले गुरुत्वीय बल के बराबर है। मतलब चुंबकीय बल मतलब F, अगर हम M कहें मैग्नेटिक फोर्स जिसे FM, ठीक है, वो गुरुत्वीय बल के बराबर है, अर्थात FG के बराबर है। लिख दिया मैंने, इसमें जो कहा है वही हमने किया है। इसने बोला कि दो समांतर तारों के मध्य प्रति मीटर लंबाई पर लगने वाला चुंबकीय बल, ठीक है, तार के एक मीटर लंबाई पर लगने वाले गुरुत्वीय बल के बराबर है, ठीक है। प्रत्येक तार में 50 एम्पियर की धारा है। दोनों तारों में जो समांतर तार रखे हुए हैं दोनों तारों में 50 एम्पियर की धारा है। I one पचास एम्पियर, आई टू भी 50 एम्पियर, तो हम कह सकते हैं I one I to दोनों के दोनों 50 एम्पियर की धारा है, इसमें बोला गया है। आगे बताया गया है धारा बह रही है, यदि तार के एक मीटर लंबाई का द्रव्यमान एक ग्राम है, तार के एक मीटर की लंबाई का द्रव्यमान कितना है, एक ग्राम है, अर्थात द्रव्यमान जिसे हम एम लिखते हैं, एक मीटर की ही बात चल रही है सबकी, तो एल लिखने की बार बार जरूरत है नहीं। एक मीटर लंबाई का द्रव्यमान कितना है, एक ग्राम है, एक ग्राम। इसे अगर हम किलोग्राम में लिखें तो क्या लिख पाएंगे, एक गुणा दस की पावर माइनस तीन किलोग्राम, या फिर एक हजार से भाग कर देते हैं, यही तो होता है, आप लोग समझते ही हैं।
ठीक है, एक ग्राम है। आगे बताया गया तो समांतर तारों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए, अर्थात दोनों तारों के बीच की दूरी ये जो आर होती है ये आपको ज्ञात करना है। क्वेश्चन बहुत इजी है, सिर्फ दिक्कत यहाँ पर इतनी है कि इसका आ, समझने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती थी, लेकिन मेरे ख्याल से समझने में भी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर बताया है दो समांतर तारों, जो समांतर तार रखे हैं दोनों में 50 एम्पेयर की धारा प्रवाहित हो रही है और इनके बीच में जो बल लग रहा है, चुंबकीय बल जो लग रहा है, वह इनके बीच लगने वाले वैद्युत गुरुत्वाकर्षण बल के बराबर है, अर्थात चुंबकीय बल एफ एम बराबर है एफ जी के। ठीक है, आपको बताया गया है कि एक मीटर लंबाई के तार का जो द्रव्यमान है वो एक ग्राम है, तो आप उनके बीच की दूरी ज्ञात करें। हमने ये वाला डेरिवेशन आपको करवाया था, आपको पता भी होगा। तो इसका जो फार्मूला होता है वो क्या होता है, एफ अपान एल। मैंने इस तरह से कुछ करा था, एफ अपान एल करके, या फिर एल उधर कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। F upon L is equal to होता है mu naught upon two pi into I one I two upon R, okay, या फिर एल आप उधर कर दे तो एफ इक्वल हो जाएगा। तो हम यहाँ चाहें जहां पर रखें, एल का वैल्यू तो एक ही है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। एफ मतलब यहाँ पर एफ एम से है और एफ एम की जगह पर हम क्या लिखने वाले हैं, एफ जी गुरुत्वाकर्षण बल। तो यहाँ पर लिख देते हैं एफ जी और एल का मान लिख देते हैं एक। Mu naught upon four pi का वैल्यू हमें दस की पावर माइनस सात पता है, mu naught upon two pi का मान नहीं पता है, तो इसको लिख लेते हैं पहले। Mu naught upon four pi, two pi को और टू पर गुणा कर देते हैं, टू से फोर काट देंगे तो टू ही बचेगा, तो इसका मतलब है दो से गुणा दो से भाग करा दिया, तो ये फोर पाई बनाने के लिए, जिससे हमें वैल्यू रखने में आसानी हो जाएगी। इनटू में आई वन, आई वन का वैल्यू हमें पता है पचास है, आई टू, आई टू का भी पचास है, और अपान में आर, आर हमें पूछा गया है। ठीक है, अब हमें एक बात पता है, आर निकालना है तो आर को इधर कर दो, एफ जी को अपान में कर दो। चलो कर देंगे तो आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, mu naught upon four pi, जिसका वैल्यू होता है दस की पावर माइनस सात, आपको पता होना चाहिए। दो पंचे दस, दस पचे पचास, तो ये क्या हो जाएगा पांच हजार। ठीक है, और अपान में आने वाला है ये एफ जी, एफ जी का मतलब गुरुत्वाकर्षण बल, गुरु-, गुरुत्वाकर्षण बल जो होता है formula M G, F is equal to M G के इक्वल होता है। क्या होता है, F is equal to M G, तो यहाँ पर एम जी रख देते हैं। एफ बराबर एम ए, आपने पढ़ा होगा, एफ बराबर एम ए, यहाँ पर गुरुत्वीय त्वरण है तो जी यहाँ पर, अ, गुरुत्वीय त्वरण हो जाता है। वैसे अगर कोई दूसरा त्वरण होता है तो एम जी ऐसे कर देते हैं। ठीक है, तो r is equal to ये निकल के आया है। आगे की हम बात करते हैं तो ये क्या बन जाना चाहिए भाई, दस की पावर माइनस सात ये है और पाँच हज़ार ये है, तो पाँच गुणा दस की पावर माइनस चार बचेगा, क्योंकि तीन जीरो इसको हम दे देंगे तो घात माइनस चार बचेगी। बटे में m, m का वैल्यू जो है वो दिया है एक गुणा दस की पावर माइनस तीन, और g का वैल्यू जो हमें पता ही है कितना होता है, नौ दशमलव आठ होता है, करीब हम कह सकते हैं उसे दस लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसे जब कैलकुलेट करें तो r is equal to क्या निकलेगा, दस की पावर माइनस चार, और ये दस की पावर, अ, एक ये है, तो ये कितना बन जाएगा, अ, एक गुणा दस की पावर माइनस दो, ओके। यहाँ पर हम अगर और इसको कैलकुलेट, कैलकुलेट करें, अच्छा एक बात मैंने शायद गड़बड़ कर दी है, ठीक है, अ, कुछ भी गड़बड़ नहीं है। अब आगे चलते हैं और आगे चलें तो यहाँ पर r बराबर निकल के आएगा पाँच गुणा दस की पावर माइनस तीन, यहाँ पर अगर हम कर दें, सॉरी दस की पावर माइनस दो चार है, और यहाँ से दस की पावर माइनस दो ऊपर जाएगी तो क्या बन जाएगी, दस की पावर प्लस की दो बन जाएगी। अच्छा अपान में एक बचेगा जिससे हमें कोई मतलब नहीं होगा, अर्थात r बराबर पाँच गुणा दस की पावर माइनस दो मीटर बचेगा हमारे पास। अगर हम सेंटीमीटर में इसी को लिखें तो पाँच सेंटीमीटर लिख सकते हैं। अर्थात दोनों प्लेटों के बीच की जो दूरी है वो है, या दोनों प्लेटें नहीं बल्कि दोनों तार थे, दोनों तारों के बीच की दूरी कितनी है, पाँच सेंटीमीटर हो गई है, ठीक है। तो ये बहुत ही इजी सा सवाल था, बहुत ही सरल सवाल था, आपने आसानी से लगा लिया होगा, उम्मीद है। तो चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, अगला क्वेश्चन देखते हैं और उसे कैसे हम लोग सॉल्व करेंगे वो भी देखेंगे। मेन चीज होता है क्वेश्चन को समझना। अगर आप क्वेश्चन को समझना सीख गए तो समझ लो आप लगाना सीख चुके हैं, क्योंकि कैलकुलेशन ज़्यादा हार्ड तो नहीं होता है। कभी-कभी कोई कोई क्वेश्चन ऐसा होता है जिसमें कैलकुलेशन बड़ा दे देता है, लेकिन ऐसे क्वेश्चन हैं यहाँ पर जो कैलकुलेशन ज़्यादा बड़े नहीं है मेरे ख्याल से, तो आप कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री हम लोग सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में दिया गया है चुंबकीय, अ, द्विध्रुव आघूर्ण पर आधारित है ये। एक परमाणु में एक इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर छह दशमलव छह गुणा दस की पावर चार मीटर प्रति सेकंड के वेग से जीरो दशमलव सात एंगस्ट्राम त्रिज्या की कक्षा में घूम रहा है। आगे बताया है इसमें तुल्य विद्युत धारा तथा तुल्य चुंबकीय आघूर्ण की गणना कीजिए। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, अगर आप इसे समझ पा रहे होंगे तो बहुत इजी है, अगर समझने में प्रॉब्लम है तो फिर थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। दोबारा सुनिएगा क्वेश्चन को, ध्यान से सुनिए। एक परमाणु में एक इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर छह दशमलव छह गुणा दस की पावर चार मीटर प्रति सेकंड के वेग से जीरो दशमलव सात एंगस्ट्राम त्रिज्या की कक्षा में घूम रहा है।
आगे बताया इसके तुल्य विद्युत धारा तथा तुल्य चुंबकीय आघूर्ण की गणना कीजिए। अब मैं क्वेश्चन को यहां पर क्वेश्चन लेता हूं। बताया गया है नाभिक के चारों ओर एक परमाणु में नाभिक के चारों ओर एक इलेक्ट्रॉन घूम रहा है। मान लिया नाभिक है और इलेक्ट्रॉन इस नाभिक के चारों ओर घूम रहा है इस त्रिज्या में। तो एक परमाणु में एक इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर छह दशमलव छह गुणा दस की पावर छह दशमलव छह गुणा दस की पावर चार मीटर प्रति सेकंड के वेग से, ये वेग दिया है, ठीक है, जीरो दशमलव सात एंगस्ट्राम की त्रिज्या में घूम रहा है। जीरो दशमलव सात एंगस्ट्राम ये त्रिज्या दी गई है, आर जिसे लिखते हैं। एंगस्ट्राम को मीटर में बदलें तो जीरो दशमलव सात गुणा दस की पावर माइनस दस मीटर कह सकते हैं कि त्रिज्या में घूम रहा है। इसके तुल्य विद्युत धारा अर्थात आई आपको ज्ञात करना है, साथ ही साथ में चुंबकीय आघूर्ण की गणना करना है। चुंबकीय आघूर्ण मतलब एम की गणना करना है, चुंबकीय आघूर्ण जिसे हम बोलते हैं एम। ये दोनों चीजें हमें निकालनी है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हमें आई अगर निकालना है तो फार्मूला पता है आई बराबर क्यू अपान टी होता है। फार्मूला क्या होता है, आई बराबर क्यू अपान टी। तो यहां पर हम लोग क्या करने वाले हैं, एक आवेश है वो घूम रहा है और किस त्रिज्या पर हमें पता है। तो जरा यहां पर ध्यान से देखिएगा, इलेक्ट्रॉन घूम रहा है तो इलेक्ट्रॉन का आवेश तो हमें पता ही है एक दशमलव छह गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम है। आई हमें निकालना है, नंबर वन पर हमें निकालना है आई। आई बराबर में होता है क्यू अपान टी होता है ना, क्यू बराबर आई टी होता है, तो आई बराबर क्यू अपान टी। हमें मालूम है आवेश, आवेश जो है इलेक्ट्रॉन का है, तो यहाँ पर क्यू की जगह पर इलेक्ट्रॉन का आवेश लिखने वाले हैं एक दशमलव छह गुणा दस पावर माइनस उन्नीस, लेकिन टी का वैल्यू अभी हमें नहीं पता है। तो टी का वैल्यू अगर नहीं पता है तो सबसे पहले हमें टी का वैल्यू निकालना होगा। टी का वैल्यू हम लोग कैसे निकालते हैं ये देख लेते हैं। तो समय का फार्मूला क्या होता है, समय बराबर दूरी बटे चाल। तो यहाँ पर हम लोग दूरी बटे चाल अर्थात आई बराबर में लिखेंगे क्यू, क्यू की जगह पर इलेक्ट्रॉन का आवेश ई लिखें, अपान में टी का मतलब है दूरी बटे चाल। ये समय, समय बराबर दूरी बटे चाल आपने पढ़ा होगा। तो दूरी का मतलब है कि यहाँ पर एक पथ चलने में कितना समय लगेगा, उससे ये जो दूरी होगी यहाँ से यहाँ तक, इस दूरी को हम लोग परिधि कहते हैं। जब कोई इलेक्ट्रॉन वृत्तीय पथ पर गति कर रहा होगा तो ये पूरा एक चक्कर लगाने में चली गई दूरी कितनी है, जिसे हम परिधि कहते हैं, जिसे हम टू पाई आर लिखेंगे। और दूरी बटे चाल, चाल का मतलब यहाँ पर वेग से है तो यहाँ पर वेग v है तो वेग लिखेंगे, ठीक है। तो समय देखो, आवेश की जगह पर इलेक्ट्रॉन का आवेश ई, टी समय बराबर दूरी बटे चाल, दूरी का मतलब एक पथ, एक चक्कर लगाने में चली गई कुल दूरी जिसे हम परिधि कहेंगे, जिससे हम फॉर्मूला होता है टू पाई आर. अपान में चाल का मतलब वेग यहाँ पर v लिख दिया है और v ऊपर जाएगा, सो I बराबर में E V upon two pi R. Okay, so यहाँ पर I is equal to E का वैल्यू एक दशमलव छः गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस, वी का वैल्यू दिया गया है आपको छः दशमलव छः गुणा दस की पावर चार और अपान में टू पाई का वैल्यू तीन दशमलव एक चार और आर का वैल्यू भी आपको दिया गया है जीरो दशमलव सात गुणा दस की पावर माइनस दस मीटर। इसको कैलकुलेट करना है और कैलकुलेट करने के बाद में जो भी आंसर आएगा आप लोग बताएंगे। इसका आंसर मैं बता देता हूं, आप लोग चेक भी कर सकते हैं अपना आंसर निकाल करके और आप लोग बताएंगे उसके बाद में हाँ मैंने सॉल्व कर लिया है। इसका आंसर है two point four into ten to power minus five ampere ये निकल के आया है इसका आंसर। तो ये आसानी से आप लोग निकाल सकते हैं, ठीक है। आई निकल के आएगा। इसके बाद में एक और क्वेश्चन हमसे किया गया है, इसी में बताया गया है एम ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो एम एम का मतलब है चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण, ठीक है, द्विध्रुव आघूर्ण या चुंबकीय आघूर्ण जिसे हम कहते हैं, ये हमें ज्ञात करना है। और फार्मूला होता है एम बराबर आई ए, आपने पढ़ा होगा m बराबर आई ए, ये फार्मूला होता है m बराबर आई ए या एन आई ए। अगर फेरों की संख्या एक है तो n की जगह पर एक हो जाता है, m is equal to N I A होता है तो यहाँ पर आई ए हो जाएगा। तो अब हम यहाँ पर अगर m बराबर आई आई जो भी निकलेगा वो लिख लेंगे two point four into ten to power minus five ampere, ये निकला मान लिया, तो ये रख लिया। इंटू में ए, ए मतलब पाई आर स्क्वायर होगा यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर आर तो आपको पता ही है, पाई का वैल्यू तीन दशमलव एक चार या बाईस बटे सात जो भी आप रखना चाहते हैं वो रख लीजिएगा। आर का वैल्यू जीरो दशमलव सात गुणा दस पावर माइनस दस मीटर रख करके इसको कैलकुलेट करिएगा और कैलकुलेट करने के बाद में इसका आंसर जो भी आए वो हमें बताएंगे और हम यहाँ पर आपको आंसर बता देते हैं। शायद यहाँ पर ना दिख रहा हो तो यहाँ पे लिख देते हैं m is equal to three point six nine six into ten to power minus four answer आने वाला है, ठीक है। तो ये आप निकाल लेना एम्पियर मीटर, ठीक है। तो ये आपको लगाना है, आसानी से आप इसका आंसर पा जाएंगे, ठीक है। तो चलो अब हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है हमारे पास बहुत ही इजी है और इस प्रकार का क्वेश्चन कई बार हम लोगों ने पिछले वाली क्लास में भी देखा था, देखेंगे <clears throat> आज भी, और बहुत ही आसान क्वेश्चन होता है लेकिन समझना जरूरी है क्वेश्चन को, ठीक है। चलो देखते हैं। इसमें देखो धारा मापी से रिलेटेड ये क्वेश्चन है और हम लोगों ने पिछली वाली क्लास में धारा मापी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस ले लिए थे, इस वजह से क्योंकि आ, हम सोच रहे थे कि ये क्वेश्चन नंबर थ्री या फोर दोनों में इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं। तो क्वेश्चन चैप्टर नंबर थ्री में हमने कुछ इस प्रकार के क्वेश्चन लिए थे, आज हम चैप्टर नंबर फोर में भी इसी प्रकार का क्वेश्चन ले लेते हैं। बेसिकली ये क्वेश्चन चैप्टर नंबर फोर का ही है, ठीक है। तो चलिएगा देखते हैं इसमें क्या है दिया गया है। क्वेश्चन हम पढ़ रहे हैं, इसको सुनिएगा। बताया गया है एक बीस ओम प्रतिरोध वाली धारा वाले धारा मापी को जीरो दशमलव जीरो जीरो एम्पियर धारा के पूरे पैमाने पर विक्षेप देता है। इसे एक एम्पियर तक धारा नापने वाले अमीटर में किस प्रकार बदलेंगे, मतलब कैसे बदलना चाहिए इसको, किस प्रकार से बदला जाएगा। इस परिवर्तित अमीटर का प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। मतलब कहने का यह है कि ये जो हमारे पास धारा धारा मापी का प्रतिरोध दिया गया है वो दिया गया है बीस ओम। धारा मापी के प्रतिरोध को आपने जाना होगा, धारा मापी के प्रतिरोध को हम लोग जी से लिखते हैं। क्वेश्चन नंबर ये फोर है, फोर है या फाइव है पता नहीं है, जो भी हो यार, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर है और ये यहाँ पर धारा मापी का प्रतिरोध दिया गया है जिसे हम जी से लिखते हैं, बीस ओम दिया गया है, ठीक है। धारा मापी का प्रतिरोध बीस ओम है और बताया गया धारा मापी को जीरो दशमलव जीरो जीरो पांच एम्पियर धारा से पूरे पैमाने पर विक्षेप देता है। मतलब धारा मापी में जो अधिकतम धारा जिस पर विक्षेप मिलता है वो है जीरो दशमलव जीरो जीरो पांच एम्पियर पर यह विक्षेप पूरा पूर्ण स्केल का विक्षेप दे देता है। आगे बताया है एक एम्पियर तक धारा मापने वाले अमीटर में इसे बदलना है। किसमें बदलना है? एक एम्पियर धारा मापने वाले अमीटर में बदलना है, जिसे हम लिखेंगे आई ओनली, ये लिखेंगे आई जी, जहां पर धारा मापी पूर्ण विक्षेप देता है जीरो दशमलव जीरो जीरो पांच एम्पियर, ठीक है। इसमें बदलना है तो इसे आई बराबर एक एम्पियर लिखा है, तो इसे बदलने के लिए किस प्रकार या किस प्रकार बदला जाएगा, अमीटर को किस प्रकार बदलेंगे हमें बताना है। हमें ये तो पता ही है कि जब धारा मापी को अमीटर में बदलते हैं तो धारा मापी के समांतर क्रम में एक छोटा सा प्रतिरोध लगाते हैं जिसे हम शंट कहते हैं, और उस शंट के प्रतिरोध का जो फार्मूला होता है जिसे एस लिखते हैं, एस इज इक्वल टू होता है G into I G upon one, sorry I minus I G. ये हमारे पास फार्मूला होता है आई माइनस आई जी, ये फार्मूला होता है शंट का। तो हमें बताना है किस प्रकार बदलेंगे, तो लिखेंगे समांतर क्रम में एक शंट लगा करके बदलेंगे, लेकिन शंट का मान कितना होगा ये भी हम लोग निकाल के इसे दे देते हैं। शंट कैसे निकालेंगे, तो जी का वैल्यू हमारे पास दिया है बीस, आई वैल्यू दिया है जीरो दशमलव जीरो जीरो पाँच और आई यहाँ पर दिया है एक और आई जी दिया है जीरो दशमलव जीरो जीरो पाँच, और इसको जो भी सॉल्व करे वो सॉल्व करिएगा और आसानी से इसका आंसर आप हमें बताएंगे कि आखिर कितना आया है, ठीक है। बहुत ही इजी है, तो इसमें मेरे ख्याल से मैं उत्तर देना भी सही नहीं सोचता, ठीक है। आप लोग आसानी से इसे लगाइएगा और फिर बताइएगा कि हाँ हमने सॉल्व कर लिया है। तो चलो अब हम लोग चलते हैं एक अगले क्वेश्चन की ओर। बहुत ही इजी क्वेश्चन है। इस प्रकार के क्वेश्चन हम लोगों ने चैप्टर नंबर थ्री में भी कई बताए थे, दो तीन क्वेश्चन बताए थे, तो इसमें आपको कोई परेशानी नहीं हुई होगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव हम कह सकते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव है आज के क्लास का, और ये दिया है तीन गुणा दस की पावर माइनस आठ एम्पियर मीटर स्क्वायर चुंबकीय आघूर्ण की एक कुंडली को जब एक चुंबकीय क्षेत्र में इस प्रकार रखा जाता है कि उसका तल क्षेत्र के समांतर है, तो कुंडली पर लगने वाले बलयुग्म का आघूर्ण सात दशमलव पाँच गुणा दस की पावर माइनस नौ न्यूटन मीटर है। चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात कीजिए। पुनः क्वेश्चन को सुनिएगा। तीन दशमलव जीरो गुणा दस की पावर माइनस आठ एम्पियर मीटर स्क्वायर चुंबकीय आघूर्ण की एक कुंडली को जब एक चुंबकीय क्षेत्र में इस प्रकार रखा जाता है कि उसका तल क्षेत्र के समांतर है, तो कुंडली पर लगने वाले बल युग्म का आघूर्ण सात दशमलव पांच गुणा दस की पावर माइनस नौ न्यूटन मीटर है। चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात कीजिए। जरा सुनिएगा, चुंबकीय आघूर्ण दिया गया है, चुंबकीय आघूर्ण जिसे हम लोग एम से लिखते हैं, चुंबकीय आघूर्ण तीन दशमलव जीरो गुणा दस की पावर माइनस आठ ampere metre square, ampere metre square. ये चुंबकीय आघूर्ण दिया गया है कि जब एक कुंडली को क्षेत्र में इस प्रकार रखा जाता है कि उसका तल क्षेत्र के समांतर है। तल क्षेत्र के समांतर रहने का मतलब है कि उसका अक्ष क्षेत्र के लंबवत होगा। ध्यान से देखिएगा, यहां पर तल की बात कर रहा है और यहीं पर बच्चों को कंफ्यूजन आ जाता है। मान लिया यह है तल और ये क्षेत्र इस तरह से, इस तरह से ये डायरेक्शन है क्षेत्र की, और इस तरह से ही ये रखा हुआ है, ये जो तल है इसके समांतर है, ठीक है, ऐसे समांतर है। तो जिसके कारण यहां पर अगर हम इसका तल देखें क्षेत्र के समांतर है, लेकिन इसका अक्ष जो होगा, ये क्षेत्र का अक्ष इस तरह से, और ये और ये इनके बीच का कोण नब्बे होगा। तो जब तल समांतर होगा उस समय अक्ष नब्बे अंश होगा या लंबवत होगा। तो हम कह सकते हैं इसमें तल समांतर कहा है तो इसका जो कोण होगा वो नब्बे अंश रखना है। अक्सर यही गड़बड़ी हो जाती है, समांतर कह देता है और थीटा को हम जीरो कर लेते हैं। ऐसा करना गलत हो जाएगा। तल समांतर कहेगा इसका मतलब अक्ष लंबवत होगा और हमें अक्ष वाला कोण लेना होता है, ना कि तल वाला, ठीक है। तो यहां पर जो हमें थीटा दिया है वो 90 डिग्री दिया है, तल समांतर है, ठीक है। तो जब तल समांतर है तो आपको बताया गया है कुंडली पर लगने वाला बलाघूर्ण, बलयुग्म का आघूर्ण जिसे टाउ कहते हैं, वो दिया गया है सात दशमलव पांच गुणा दस की पावर माइनस नौ न्यूटन मीटर, ठीक है। चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात कीजिए, बी हमें ज्ञात करना है, आसानी से याद कर सकते हैं। आपको फार्मूला याद आ रहा होगा, मेरे ख्याल से आपको फार्मूला याद आ रहा होगा, ठीक है। अगर नहीं आ रहा, याद आ रहा है तब भी हम बताते हैं आपको। टाउ बराबर होता है, टाउ बराबर M B sine theta, okay. यहां पर बी निकालना है तो एम और साइन थीटा को अपान में कर दे टाउ के, तो बी इक्वल हो जाएगा टाउ के अपान में एम और साइन थीटा। तो बी इक्वल टाउ, टाउ का वैल्यू है सात दशमलव पांच गुणा दस की पावर माइनस नौ, अपान एम, एम का वैल्यू है तीन गुणा दस की पावर माइनस आठ और साइन थीटा मतलब साइन नब्बे अंश लिखना है हमें, ठीक। अच्छा, साइन नब्बे का वैल्यू तो एक होता ही है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग ऐसे रखेंगे तो बी इज इक्वल टू हो जाएगा तीन से सात दशमलव पाँच को काटेंगे तो तीन दूना छः तिपच पंद्रह, दो दशमलव पाँच बचेगा, दस की पावर माइनस नौ और दस की पावर ये आठ ऊपर जाएगी तो प्लस की आठ हो जाएगी, साइन नब्बे का मान एक, तो अर्थात बी बराबर में दो दशमलव पाँच गुणा दस की पावर माइनस एक, या फिर बी बराबर में जीरो दशमलव दो पाँच टेस्ला हम कह देते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये हम लोगों ने आंसर निकाल लिया है जीरो दशमलव दो पाँच टेस्ला। बहुत ही इजी क्वेश्चन था, आसानी से आप सॉल्व भी कर सकते थे, हमने बता दिया है, कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग बस प्रैक्टिस करते रहिए, ठीक है। प्रैक्टिस बहुत जरूरी है न्यूमेरिकल्स की, अगर आप प्रैक्टिस करते हैं जहां मिले वहां से क्वेश्चन उठाइए और लगाने का प्रयास करिए, ठीक है। इसी प्रकार और इसी लेवल का क्वेश्चन आता है, बस ये याद रखिएगा, कुछ भी नहीं होता है, न्यूमेरिकल्स बहुत ही ईजी आते हैं physics में, ठीक है, बस आपको थोड़ा सा समझना आना चाहिए। तो चलो अब देखते हैं आज की क्लास का अंतिम सवाल, और अंतिम सवाल जो है वो क्या है वो भी देख लेते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर जो दिया गया है यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन मैं पढ़ता हूँ। छः गुणा दस की पावर माइनस चार टेस्ला के चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत दिशा में नौ गुणा दस की पावर सात मीटर पर सेकंड से गतिमान इलेक्ट्रॉन के पथ की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। कितना छोटा क्वेश्चन है, और सुनिएगा ध्यान से, दोबारा बोलता हूं, छह गुणा दस की पावर माइनस चार टेस्ला के चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत दिशा में तीन गुणा दस की पावर सात मीटर पर सेकंड के गतिमान इलेक्ट्रॉन के पथ की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। मतलब यहाँ पर क्वेश्चन जो दिया गया है, क्वेश्चन नंबर शायद ये छह है, इसमें दिया है छह गुणा दस की पावर माइनस चार टेस्ला का चुंबकीय क्षेत्र है, चुंबकीय क्षेत्र जिसे हम बी से लिखते हैं, छह गुणा दस की पावर माइनस चार टेस्ला के चुंबकीय क्षेत्र में क्षेत्र के लंबवत दिशा में, मतलब थीटा बराबर में 90 डिग्री दिया है क्षेत्र के लंबवत दिशा में, ठीक है। और क्षेत्र के लंबवत दिशा में क्या ज्ञात करना है, दिशा में तीन गुणा दस की पावर सात मीटर पर सेकंड से गतिमान इलेक्ट्रॉन, तीन गुणा दस की पावर सात मीटर पर सेकंड से गतिमान इलेक्ट्रॉन, मतलब इलेक्ट्रॉन का वेग तीन गुणा दस की पावर सात मीटर पर सेकंड से गतिमान इलेक्ट्रॉन के पथ की त्रिज्या ज्ञात करना है। मतलब हमें मालूम है जब भी कोई आवेशित कण चुंबकीय क्षेत्र में लंबवत प्रवेश करता है, नब्बे अंश पर प्रवेश करता है, तो उसका पथ वृत्ताकार तो हो ही जाता है, उस वृत्ताकार पथ की त्रिज्या हमें ज्ञात करना है, अर्थात आर आपको ज्ञात करना है। और याद रखिएगा ऐसी स्थिति में हमने अभी आपको बताया ही था कि जब वृत्तीय पथ पर गति करता है कोई इलेक्ट्रॉन चुंबकीय क्षेत्र के, चुंबकीय क्षेत्र में, तो इसका मतलब है उस पर लॉरेंज बल कार्य करता है और लॉरेंज बल ही उसे अभिकेंद्र बल प्रदान करता है। अर्थात लॉरेंज बल बराबर अभिकेंद्र बल, लॉरेंज बल क्यू वी बी बराबर अभिकेंद्र बल M V square upon R, एक वी वी कैंसिल हो जाता है, यहाँ आर इधर कर देते हैं, क्यू बी को दोनों को अपान में कर देते हैं, तो R is equal to M V upon में क्यू बी हो जाता है। वैसे, अ, लॉरेंज बल को Q V B sine theta होता है, साइन थीटा साइन 90 रख देते तो 1 ही आने वाला है, यहाँ पर थीटा का इस्तेमाल हमने नहीं किया है, कोई दिक्कत नहीं है। Q V B sine theta आप लिख सकते थे और साइन थीटा का साइन 90 का वैल्यू 1 रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। R is equal to M V upon Q B, मेरे ख्याल से अब आसानी से आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। एम का वैल्यू क्या है, तो इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान आपको पता है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की बात की गई है और इलेक्ट्रॉन का जो द्रव्यमान होता है एम इज इक्वल टू नौ दशमलव एक गुणा दस की पावर माइनस इकतीस किलोग्राम होता है। और आपको पता होगा इलेक्ट्रॉन का जो आवेश होता है जिसे ई लिखते हैं एक दशमलव छः गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम है। तो ये सारे वैल्यू रख देते हैं, एम की जगह पर नौ दशमलव एक गुणा दस की पावर माइनस इकतीस, ठीक है। वी, वी की जगह पर हम लोग लिखेंगे तीन गुणा दस की पावर सात अपान में क्यू मतलब आवेश, इलेक्ट्रॉन का आवेश है तो एक दशमलव छः गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस और बी, बी मतलब यहाँ पर दिया गया है छः गुणा दस की पावर माइनस चार टेस्ला, ठीक है। तो इसमें इसको कैलकुलेट करें और इसको कैलकुलेट करने के बाद में आसानी से इसका आप आंसर पाएंगे और आंसर मैं बता देता हूं, आप लोग कैलकुलेशन कर लेना, बहुत ही इजी कैलकुलेशन है। दशमलव से दशमलव हटा देना, 16 का पहाड़ा 91 में पढ़ लेना और तीन दूना छः यहाँ पर कर देना, क्या, क्या दिक्कत है भाई, तीन दूना छः कर देना और उसके बाद में घाते जोड़ घटा देना, आंसर आ जाएगा आपका 28.4 सेंटीमीटर, ओके। तो ये आंसर आपको निकाल करके लाना है, कोई दिक्कत नहीं है, मेरे ख्याल से आप आसानी से इसका आंसर ले आएंगे, ठीक है। तो आज के क्लास में बस इतने ही क्वेश्चन हम लोग रखते हैं, लेकिन अगली क्लास में हम लोग और बहुत ढेर सारे क्वेश्चन लेकर के आएंगे और बखूबी हम सारे के सारे क्वेश्चंस को समझेंगे। मेरे ख्याल से अगर आप ये क्लासेस डेली ज्वाइन करते रहेंगे तो डेफिनेटली आपका जो न्यूमेरिकल्स का डर होता है ना वो बहुत ही दूर चला जाएगा, ठीक है। तो न्यूमेरिकल्स का दूर अगर, अ, डर जो है आपको दूर भगाना है तो इस क्लास को डेली ज्वाइन करिएगा। और, अ, कहना चाहूँगा कि अगर वीडियो अगर पसंद आया है, आप यहाँ से कुछ सीखे हैं तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, क्योंकि आप लोग हमारा जब सपोर्ट करेंगे तभी हम आपका सपोर्ट करेंगे। बस आप लोगों की दुआएं ऐसे ही अगर मिलती रहीं तो हम भी आपकी ही ऊर्जा से चलते हैं। आप लोग ऊर्जा देते हैं, आप लोग पॉजिटिव कमेंट्स करते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है, हमें ऊर्जा मिलती है और उसी ऊर्जा को लेकर के हम सामने आते रहते हैं। तो ये वीडियो कैसा लगा ये भी आप बताएंगे, और इसी के साथ में जो भी हमने क्वेश्चन छोड़े हैं कैलकुलेशन करने के लिए, ये कैलकुलेशन अवश्य करिएगा। मैंने कई बार कहा है कि इसको ज़रूर करिएगा क्योंकि आपकी प्रैक्टिस बहुत ही ज़रूरी होती है न्यूमेरिकल्स के लिए, ठीक है। तो प्रैक्टिस आप ज़रूर करिएगा, एक घंटा दीजिएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लेना, लेकिन एक घंटे में सब कुछ आप पढ़ सकते हैं। मतलब सब कुछ का मतलब है ये न्यूमेरिकल्स तो आसानी से सॉल्व ही कर सकते हैं, ठीक है। तो आज की क्लास में बस इतना ही रखते हैं, लेकिन मैं कहना चाहूँगा इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य करिएगा, ठीक है। तो आज की क्लास में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नए क्लास में नए न्यूमेरिकल्स के साथ में। तब तक के लिए गुड बाय और पढ़ाई करते रहिए।